दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताऊंगी रोज फ्लावर कैसे बनाएं।
सब्सक्राइब कीजिए stitching class channel, bell icon दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो देखिए मैंने ये रोज़ फ्लावर का एक लटकन बनाया है और इस तरह का लटकन कैसे बनाते हैं वो अभी आपको बताते हैं। तो देखिए मैंने पीस कट कर लिया है और पीस का साइज़ बता देती हूँ। देखिए 5 इंच इसकी चौड़ाई है और सेम 5 इंच इसकी लंबाई है, चौकोर पीस है ये। और एक मैंने छोटा पीस लिया है जो कि ये 4 इंच के आसपास है, चौड़ाई लंबाई दोनों। तो अभी हम इसके जैसे ये रोज़ लटकन बनाया वैसे ही बनाते हैं। तो देखिए अभी क्या करना है, इस कपड़े को हम इस तरह से हमने फोल्ड कर लिया है। ये मैंने रेडीमेड डोरी ली है, आप चाहें तो कपड़े की भी बना सकते हैं। तो अभी हम डोरी को यहाँ पे रखेंगे और देखिए जो हमारे ये कोने हैं, इन कोने को हम इस तरह से रखेंगे, एक दूसरी साइड में जाएगा और सेम इस साइड का पार्ट हमारा इस साइड में आएगा। तो देखिए इस तरह से आएगा। अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे पहले इसको लॉक कर देते हैं स्टिच डाल के, और बराबर से देख लें कि आपके पीस जो है आगे पीछे ना हो, बराबर से आ जाए। एक स्टिच मैंने डाल दी है सेट करने के लिए। अभी हम क्या करते हैं, यहाँ से इस तरह से लेते हैं और यहाँ पे इस तरह से इसको फोल्ड करते हैं। देखिए इस तरह से फोल्ड होना चाहिए। तो देखिए जो हमने ये फोल्ड किया है, अब जो एक्स्ट्रा पीस है इसको हम कट कर देते हैं। तो ये तो हमारा एक साइड। अभी हमने जो छोटा पार्ट लिया है इसको भी इस तरह से फोल्ड कर देते हैं सेम। अभी हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से उल्टा रखेंगे इसके ऊपर, और देखिए ज़्यादा नहीं, हाफ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा आपको इसको पीछे रखना है छोटे वाले पार्ट को, और जो हमारा ये फ्लावर है ये आगे की तरफ जाएगा। और सेम इसको भी इसी तरह से हम इसमें सेट कर लेंगे। इसका भी एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर देते हैं। ये हो जाने के बाद अभी हम लेते हैं निडल, और इसमें मैंने 4 फोल्डिंग का थ्रेड ले लिया है। अभी हम यहाँ पे एक साइड से इसको स्टार्ट करते हैं और इसको एकदम टाइट कर देते हैं। टाइट करने के बाद और इसी धागे से हम इसको बांध देंगे। अभी एकदम टाइट बांधना है। टाइट बांधने के बाद अभी हम यहाँ पे इसको लॉक कर देते हैं सिलाई से।
अभी हम थ्रेड को कट कर देते हैं और कहीं भी आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा पार्ट लगता है उसको भी इसकी शेप दे सकते हैं। अभी हम इसको सीधा करते हैं। तो देखिए इसको इस तरह से सीधा करें, पहले नीचे वाले पीस को निकाल देते हैं। तो देखिए ये हमने इस तरह से इसको खोल दिया है। तो देख सकते हैं आप कितना सुंदर हमारा रोज बन गया है लटकन। और देखिए यहाँ पे भी कितना सुंदर, जैसे कि रियली रोज है उस तरीके का ये रोज बन गया हमारा। और देखिए इसी तरह मैंने जैसे बताया था पहले आपको ये पीस बना के रखा है। तो आप देख सकते हैं कितने सुंदर हमारे लटकन बनकर तैयार हो गए। तो आप इस आसान तरीके से ये रोज लटकन बना सकते हैं ड्रेस या ब्लाउज के लिए। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगी बहुत ही सुंदर लटकन कैसे बने। बहुत ही सुंदर लटकन के बारे में बता रही हूँ। देखिए इस तरह के रोज लटकन होंगे लेकिन बहुत अलग होंगे और नई डिजाइन होगी। और देखिए एक मैंने बना लिया है और एक डोरी ली है और एक और पीस लिया है मैंने। और देखिए कुछ इस तरह की डिजाइन बनाई है और कुछ मैंने ये पीस लिए हैं। तो इनका आपको मेजरमेंट करके बता देती हूँ सभी का। तो देखिए एक मैंने छोटा पीस लिया है जो कि ये डिजाइन बनाई है उसके लिए। तो ये देखिए 2 बाई 2 के लिए है ये पीस, 2 इंच चौड़े 2 इंच लंबे। और देखिए मैंने कुछ ये पीस लिए हैं तो इनके बारे में आपको बताती हूँ। तो देखिए 4.5 बाई 4.5 के हैं। और एक और पीस लिया है मैंने जो ये भी 4.5 का है। और देखिए एक छोटा पीस लिया है ये 3.5 का है। और एक मैंने बड़ा पीस लिया है जो कि ये 5.5 इंच का है। तो देखिए सबसे पहले हम बड़ा वाला फ्लावर बना लेते हैं। तो ये छोटे वाले के लिए, इस साइज के लिए जो कि ये मैंने बना लिया है। और तो देखिए ये बड़ा बनाने के लिए इस तरह से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और इन सबको भी हम साइड में रख देते हैं। और देखिए जो हमने एक डोरी बनाई है इस डोरी में इसको अटैच करते हैं। आप चाहे तो रेडीमेड डोरी भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने ये सेंटर पार्ट में रख लिया है और जो ये पार्ट है इसको इस तरह से लाएंगे। और देखिए जो हमारा ये हिस्सा है इसको इस तरह से ले जाएंगे और यहाँ पे हम इसको स्टिच कर देते हैं। अभी क्या है इसको इस तरह से हम फ्रिल से डाल के स्टार्ट करते हैं स्टिच करना। तो देखिए मैंने यहाँ पर स्टिच कर दिया है। जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको हम कट कर देते हैं, तो इसी तरह रखते हैं। अभी हमने ये पार्ट लिया है, ये इस तरह से इसको भी देखिए पीस को फोल्ड कर लिया है। और अभी इस पार्ट को हम यहाँ पर इसके अपोजिट इस तरह से रख देते हैं बीच में और सेम इसको भी इसी तरह से फोल्ड करेंगे और इसको भी इसी तरह से लॉक कर देंगे सिलाई डाल के।
और अभी इसको भी इसी तरह से फ्रिल से डाल के टाइट कर देते हैं। ये मैंने स्टिच डाल दिया। अब इस पार्ट को भी हम कट करते हैं। तो देखिए ये ज़्यादा मोटा हो गया, इसीलिए अभी यहाँ पे मशीन से ज़्यादा नहीं कर सकते। इसको क्या करेंगे, अभी हैंड से निडल में 2 फोल्डिंग का धागा ले लिया है और यहाँ पे हम इस तरह से इसको टाइट कर देते हैं। टाइट करने के बाद फिर अभी यहाँ पे हम और एक दो बार निकालेंगे और जब इस तरह से धागा जब खींचने लगे तो इसको इस तरह से पकड़ के इसी धागे से हम इसको बांध देते हैं और अभी हम इसको टाइट कर देते हैं। इससे क्या ये खुलेगा भी नहीं और जैसा हम चाह रहे हैं वैसा बन जाएगा। अभी हम इसको खोल देते हैं। तो देखिए ये छोटा वाला खुल गया और अभी हम बड़ा वाला निकालते हैं पीस। तो देखिए ये हमने पलट दिया है। तो देखिए हमारी शेप ये इस तरह की फ्लावर तैयार हो गया। इसी तरह में ये वाला जो पीस है ये भी तैयार कर लेते हैं। और उसके बाद अभी देखिए जो हमने ये पीस लिया है इसको भी बताते हैं किस तरह तैयार करने हैं। तो ये देखिए इसको इस तरह से क्रॉस में रखेंगे। क्रॉस में रखने के बाद सुई की सहायता से इसको तैयार करेंगे। तो ये डिज़ाइन हमारी कुछ इस तरह से बनेगी। इसको भी इसी तरह से टाइट कर लें। तो देखिए हमारी डिज़ाइन इस तरह की बनके तैयार हो जाएगी। और अभी हम इन पीसों को सबको जॉइंट करते हैं। तो देखिए अभी हमने जो डिज़ाइनें सारी बना के रख ली हैं, अभी इनको हम इस तरह से सुई में डालेंगे। तो देखिए मैंने इस तरह से इनको स्टिच कर दिया है और यहाँ पे हम इस धागे के साथ में इसको निकाल देते हैं। इसके बीचों बीच ये 4 फोल्डिंग का धागा है तो 2 फोल्डिंग के अंदर से हम इसको निकाल देते हैं। तो देखिए जब हम इसको खींच देंगे तो इस तरह का ये बन जाएगा। और अभी हम पीछे की तरफ इसको टाइट करके सिलाई डाल देते हैं। देखिए ये फ्लावर हमारा कितना सुंदर तैयार हो गया है और पीछे हमने इसको टाइट भी कर दिया है। और अभी इसको कट कर देते हैं। अभी देखिए ये कट भी कर दिया है हमने और अभी ये 2 फ्लावर भी हमने रेडी कर लिए हैं। और देखिए तीसरा ये भी रेडी हो गया है। तो जो ये तीसरा वाला है ये तो इस तरह से नीचे की तरफ आएगा हमारा। यहाँ पे हमको हैंड से ही स्टिच करना है। और जो ये 2 पीस है हमारे, ये हम यहाँ से नीचे से इसी डोरी में से स्टिच कर देंगे।
तो देखिए ये हमारा लुक कुछ इस तरह से आएगा, तीनों एक साथ आएंगे। तो सबसे पहले आप क्या करें, जितना इसको नीचे रखना चाहते हैं उतना इसको नीचे रखें और बाकी का इसको ऊपर इस तरफ इस तरह से कर दें। यहाँ पे अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहले यहाँ पे इसको टाइट कर देते हैं। तो देखिए इन तीनों को हम यहाँ पे एक साथ इस तरह से स्टिच कर देते हैं। ये लटकन आप ब्लाउज या कुर्ती या फिर लहंगे के लिए यूज कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारे इस तरह से हमने यहाँ पे सेट कर दिया है। अभी जो ये फ्लावर बनाया है इसको भी यहाँ पे हम सेट करते थे इसके नीचे से, तो इसको इस तरह से रख लें और यहाँ पे इसको टाइट करके स्टिच कर दें। तो देखिए मैंने इसको पीछे टाइट भी कर दिया है और यहाँ से धागा भी कट कर दिया है। और देखिए मैंने एक बटन लिया है, ये थर्माकोल से बना हुआ बटन है और इसको हम यहाँ पे इस तरह से स्टिच कर देंगे। आप कोई भी कलर का बटन आप ले सकते हैं। तो इसको मैं फैब्रिक ग्लू से चिपका रही हूँ। तो देखिए फैब्रिक ग्लू लिया है और इसके ऊपर हम यहाँ पर डाल देते हैं। आप नॉर्मल कपड़े का बटन भी ले सकते हैं। देखिए हमने इसको चिपका भी दिया है। तो देखिए हमने यहाँ पे ये फ्लावर भी चिपका दिया है। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर हमारा लुक आ रहा है लटकन का। तो आप इस आसान तरीके से रोज लटकन बना सकते हैं।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.